Morning, how are you all? Hope you all are doing well. So, आज आपकी हिमाली मैम आपको हिंदी कर पढ़ाएंगे और हिंदी में हम व्यंजन म देखेंगे। तो सबसे पहले तो हम क्या करते हैं, आगे के व्यंजन का रिवीजन करते हैं। तो लेट्स स्टार्ट द रिवीजन। क, क से कौवा, ख से खिड़की, ग, ग से गगन, घ, घ से घोंसला, अंग, अंग से कुछ भी नहीं, च, च से चींटी, छ, छ से छतरी, ज, ज से जहाज, झ, झ से झरना, य, य से कुछ भी नहीं, ट, ट से टमाटर, ठ, ठ से ठेला, ड, ड से डाकिया, ढ, ढ से ढाल, ण, ण से कुछ भी नहीं, त, त से तोता, थ, थ से थाली, द, द से दीपक, ध, ध से धागा, न, न से नल, प, प से पिंजरा, फ, फ से फसल, ब, ब से बतख, भ, भ से भवन। अब हम व्यंजन म देखेंगे और व्यंजन म से जुड़े कुछ चित्र देखेंगे। ओके, सो लेट्स गो। व्यंजन म, म से मटर, म से मछली, म से माला, म से मोर। आओ बच्चों, अब हम एक छोटी सी कविता गाते हैं। आज की हमारी कविता का नाम है चिड़िया। तो शुरू करें? ओके। ची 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 करती चिड़िया, फर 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 उड़ती चिड़िया, गाना कितना गाती चिड़िया, नन्ही नन्ही प्यारी चिड़िया, तुम भी जब अपना मुंह खोलो, चिड़िया जैसा मीठा बोलो, ची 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 करती चिड़िया। ओके, तो एक और बार करेंगे हम ये कविता। यस, सो लेट्स स्टार्ट। ची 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 करती चिड़िया, फर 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 उड़ती चिड़िया, गाना कितना गाती चिड़िया, नन्ही नन्ही प्यारी चिड़िया, तुम भी जब अपना मुंह खोलो, चिड़िया जैसा मीठा बोलो, ची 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 करती चिड़िया। आपको कविता अच्छी लगी? होप आपको कविता अच्छी लगी होगी। अब हम व्यंजन म का राइटिंग फॉर्मेशन देखेंगे। So let's go to see the writing formation. Okay बच्चों, तो अब हम व्यंजन म लिखना सीखेंगे। उसके लिए आपको अपनी क्लास वर्क बुक में पेज नंबर 52 ओपन करना है और मैम आपको साथ में दिखाएंगे नोटबुक में, पर आपको ये फॉर्मेशन के साथ अपने क्लास वर्क बुक में लिखना है। ओके, अब व्यंजन म का फॉर्मेशन देख लेते हैं। फर्स्ट ब्लू लाइन से थोड़ा सा नीचे आएंगे, सर्कल करके सेकेंड ब्लू लाइन पे sleeping line, go up, come down, standing line and शिरोरेखा। म, म से मछली, म, म से मोती, म, म से माँ, म, म से माला। आप फिर से फॉर्मेशन अच्छे से देखते रहिए। फर्स्ट ब्लू लाइन से सेकेंड ब्लू लाइन से थोड़ा सा नीचे जाके सर्कल बनाएंगे, सेकेंड ब्लू लाइन पे sleeping line, go up, come down, standing line and शिरोरेखा। म, म से मोती, म, म से माला, म। फर्स्ट ब्लू लाइन से सेकेंड ब्लू लाइन थोड़ा सा नीचे जाके circle, then sleeping line second blue line पे, फर्स्ट ब्लू लाइन से लेके सेकेंड ब्लू लाइन नीचे जाएंगे और थर्ड लाइन को टच करके स्टैंडिंग लाइन एंड शिरोरेखा। म, म। तो ये है व्यंजन म। आपको इसी तरह से अपने क्लास वर्क बुक और होमवर्क बुक में फॉर्मेशन के साथ व्यंजन म लिखना है। आपको अपनी होमवर्क बुक में भी पेज नंबर 52 पर व्यंजन म अच्छे से फॉर्मेशन के साथ लिखना है, जैसे आपने क्लास वर्क बुक में लिखा। ओके।
Hope you liked the video and understood the concept and understood the formation of व्यंजन म। अब हम हमारे नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे एक अलग सब्जेक्ट के साथ और एक नए टॉपिक के साथ। ओके, तब तक आप ये व्यंजनों का रिवीजन करें और उसे प्रैक्टिस करें। बाय।